Pal Pal news के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। नुपुर शर्मा को लेकर के देश के कई हिस्सों में विवाद हुआ और उस विवाद के लिए सुप्रीम कोर्ट ने जिम्मेदार नुपुर शर्मा को ठहरा दिया, पर नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी नहीं हुई। और जब नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी नहीं हुई, जहां जहां फसाद हुए, अब उधर तमाम लोगों को पकड़ने की धरपकड़ शुरू हो गई। और इसमें अव्वल अगर देखी जाए तो उत्तर प्रदेश सरकार सबसे आगे नजर आई। और उत्तर प्रदेश सरकार ने नुपुर शर्मा के खिलाफ जिन भी लोगों ने प्रोटेस्ट किया उन लोगों को जेल की सलाखों के पीछे डाल दिया, पर नुपुर शर्मा कब गिरफ्तार होगी इसका किसी के पास कोई जवाब नहीं है। पर अब नुपुर शर्मा के मामले में किस तरीके से AIMIM नेता अंबेडकर नगर खासतौर इरफान पठान को फंसाने की प्रशासन ने चाल चली है, उसको भी सामने रखना जरूरी है, क्योंकि आज सोशल मीडिया पर ट्रेंड चल रहा है रिलीज इरफान पठान। जब रिलीज इरफान पठान ट्रेंड चल रहा है तो प्रशासन की पोल पूरी तरीके से खुल गई इरफान पठान के मामले में, जो उन्हें अंबेडकर नगर टांडा में जो पत्थरबाजी हुई जुम्मे की नमाज के बाद 10 जून को, उस पर इरफान पठान को मुजरिम बना करके जेल की सलाखों के पीछे डाल दिया गया है। इरफान पठान की पत्नी सामने आई, उन्होंने तमाम तथ्यों को सामने रख दिया और उत्तर प्रदेश पुलिस का चेहरा फिर से बेनकाब हो गया, जो मुसलमानों को फंसाने के लिए तमाम तरीके के हथकंडे अपनाती हुई नजर आती है। तमाम चीजें आपके सामने रखूंगा।
तो 10 जून को करीब 2:30 बजे के आसपास मेरे शौहर के पास एडिशनल एसपी की कॉल आती है कि जब शायद वहाँ भीड़ बेकाबू हो रही थी, तो कॉल आती है कि आप इरफान आप आएँ और भीड़ को संभालें। क्योंकि वो प्रशासन ये जानता है कि मेरा शौहर एक इन्फ्लुएंशियल जो है आदमी, एक इन्फ्लुएंशियल नेता है और पब्लिक इनसे इनकी बातों को समझती है, सुनती है, मानती है। तो उन्होंने इनको कॉल करके बुलाया। घर में उस टाइम ड्राइवर भी नहीं था कोई, तो पुलिस की बात को मतलब समझते हुए, वक्त की नज़ाकत को समझते हुए और उनकी बात की, एडिशनल एसपी की बात की रिस्पेक्ट करते हुए।
तो दोस्तों, आपने इस वीडियो को सुना। इरफान पठान की पत्नी ने साफ तौर पर कहा और बताया कि मैं नहीं आना चाहती थी सामने, पर तमाम मीडिया घराने और तमाम लोग अंबेडकर नगर टांडा में हुई हिंसा को लेकर के इरफान को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। उन्होंने बताया कि पुलिस प्रशासन ने उस दिन भीड़ को समझाने के लिए मेरे पति इरफान पठान को बुलाया था।
तो प्रोटेस्ट मैंने किया है कि नहीं किया है? जब लोग घरों से निकलना नहीं पसंद करते थे तब नबी की नामूस के लिए सड़कों पे मैं उतरता था।
बात सही है।
जब मस्जिदें फूकी जा रही थी केरला में तो कौन निकला था यहाँ पर?
जिंदाबाद सुनेंगे।
नहीं सुनोगे ये जज्बाती जो हो रहे हो ना, जब फंसोगे तो कोई खड़ा नहीं होगा, सिर्फ इरफान पठानी आएगा। मानते हो ना? तो इसीलिए सुनो, आज जो वक्त है वो हमारे मुल्क की इज्जत का सवाल है। आज ये मामला इंटरनेशनल इसलिए हो गया क्योंकि बीजेपी और उसके प्रवक्ताओं ने हमारे मुल्क की बेइज्जती करा दी। आज जो देश हमारे देश के सामने सर झुकाते थे, आज वो हम पे उंगली उठा रहे हैं।
बात सही है।
आप एक मुल्कवासी होकर के समझिए, आप एक देशवासी होकर के भी समझिए, समझिए कि क्या हो रहा है। और अगर हम भी जज्बाती हो गए तो मुल्क कहां चाहेगा, कौन रोकेगा फिर इसको? हम ही ने तो कुर्बानियां दी है ना मुल्क को सजाने के लिए, अंग्रेजों को बचाने के लिए किसने कुर्बानियां दी?
बात सही है।
पचासों हजार उलमाए दीन ने फांसी के फंदों पे झूला, किसके लिए? मुल्क के लिए झूले ना। आज हम ही मुल्क को बर्बाद करने के लिए निकल पड़े। आज हमको तो देखना पड़ेगा कि कम से कम कोई ऐसी चीजें ना क्रिएट होने पाए, ना पैदा होने पाए जिससे बदमजगी फैले। वहां पे जब धक्का दिया गया तब मुझे गुस्सा लगा, क्योंकि हमारे नबी ने कभी ये तरबियत नहीं दी, हमारे रसूल ने कभी ये तरबियत नहीं दी। ये जो जज्बाती बच्चे दो चार हो रहे हैं, उकसा रहे हैं, जरा इनसे पूछो कि जब इनके ऊपर केस दर्ज होगा तो खड़ा कौन होगा? आएंगे ये लोग जो आपकी लेकर के घरों में बैठे दुबके बैठे हुए हैं?
नहीं।
आएगा तो फिर वही टूटा फूटा इरफान पठान आपके लिए खड़ा होगा।
जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
कि जज्बात पे कम कंट्रोल रखो, और जो शख्स जबान से पहले दिमाग इस्तेमाल करता है वो कामयाब होता है, और जो दिमाग से पहले जबान इस्तेमाल करता है वो नाकामयाब हो जाता है।
बात सही है।
इस चीज को समझने की कोशिश करिए आप लोग, और इस चीज को याद रखिएगा कि इरफान पठान के जिस्म में एक एक कतरा खून तुम ही लोगों के ऊपर निछावर होगा इंशाअल्लाह ताला। याद
इंशाअल्लाह।
आधी रात को भी मेरे दरवाजे अगर कोई आता है, वो शासनिक या प्रशासनिक मामला होता है तो मैं खड़ा होता हूं कि नहीं?
बात सही है, हाँ।
खड़ा होता हूं ना।
बाद ही वहां पर मामला शांत हो गया था, तो इरफान पठान कैसे जिम्मेदार हो गया भीड़ को उकसाने के लिए? अब प्रशासन कहेगा इरफान पठान की पत्नी जो है वो गलत बोल रही है, वो तथ्य नहीं है कि जो चीजें वो बताने की कोशिश कर रही हैं। अब स्क्रीन पर आप ये पेपर कटिंग देख रहे हैं। पेपर कटिंग में अगर आप नजर डालें तो साफ तौर पर 10 जून को हुई हिंसा को लेकर के खबर छपी है और इस खबर में ये लिखा है कि एसपी और तमाम लोगों ने मौके पर पहुंच करके मामले को शांत कर लिया और मामले को शांत करने के लिए एआईएमआईएम नेता इरफान पठान को बुलाया गया। यह साफ शब्दों में कोट करके पेपर के पन्नों में लिखा हुआ है कि इरफान पठान को बुलाया और फिर जाकर के भीड़ शांत हुई, जिसकी तस्वीरें आप देख रही हैं। और अब यही मीडिया घराना जो है इरफान पठान को अंबेडकर नगर टांडा में जो 10 जून को हिंसा हुई उसके लिए जिम्मेदार ठहरा रहा है। बीते एक हफ्ते पहले इरफान पठान की गिरफ्तारी हुई है। किस तरीके से पूरे मामले को बना करके मीडिया में उछाला गया और फिर एआईएमआईएम को ही बदनाम करने की तमाम साजिशें की गई। एक बार इस पूरी रिपोर्ट पर भी नजर डाल लेते हैं। यूपी के अंबेडकर नगर में 10 जून को जुम्मे की नमाज के बाद मचे बवाल और पत्थरबाजी के मामले में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की। पुलिस ने टांडा में हुई हिंसा मामले में एआईएमआईएम के नेता और पूर्व विधानसभा प्रत्याशी रहे इरफान पठान को गिरफ्तार कर लिया। नुपुर शर्मा के बयान के विरोध में टांडा में भी काफी हिंसा और पत्थरबाजी देखने को मिली थी। इरफान पठान पर आरोप है कि उनसे नमाज के बाद उपद्रवियों को उकसाया। एआईएमआईएम नेता इरफान पठान पर आरोप है कि उसने 10 जून को टांडा तहसील में थाना अलीगंज के तलवापार मोहल्ले में जुम्मे की नमाज के बाद हुए उपद्रव के दौरान उपद्रवियों को उकसाया, जिससे हिंसा और भी ज्यादा भड़क गई। टांडा उपद्रव पर बवाल के मामले में पुलिस पहले ही मुकदमा कर 41 लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज चुकी है। इस मामले की जांच के दौरान इरफान पठान का नाम भी सामने आया था। टांडा में नमाज के बाद इकट्ठा हुई भीड़ को भाषण देते इरफान पठान का एक वीडियो सामने आया था, जिसके बाद पुलिस ने इस मामले की गंभीरता से जांच की। जांच में ये बात सामने आई कि इरफान पठान ने भीड़ को बवाल के लिए उकसाया था। इरफान पठान पर पहले ही कई आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं। पुलिस अधीक्षक अजीत कुमार सिन्हा ने कहा कि तलवापार मोहल्ले में एक उपद्रव हुआ था जिसमें मुकदमा दर्ज हुआ था। विवेचना के दौरान इरफान पठान का नाम सामने आया है। उस पर लोगों को उकसाने का आरोप है और इस मामले में 41 लोग पहले ही गिरफ्तार किए जा चुके हैं। आपको बता दें कि इससे पहले उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर जनपद में 10 जून को टांडा में हुए बवाल प्रदर्शन और पत्थरबाजी करने के मामले में आरोपियों पर शिकंजा लगातार कसता चला जा रहा है। पुलिस ने बवाल में शामिल और आरोपियों तक पहुंचने के लिए उपद्रवियों की फोटो टांडा शहर के चौराहे और तमाम सार्वजनिक स्थलों पर चस्पा कर दी है, ताकि हिंसा के मामले में जो बचे दोषी हैं उन्हें भी पकड़ा जा सके, कानूनी कार्रवाई की जा सके। रविवार को देर रात अलीगंज और टांडा थाने की पुलिस बल के साथ टांडा सीओ में बवाल में शामिल 100 से ज्यादा लोगों की फोटो को शहर के अलग अलग चौराहों पर चस्पा की। इसके साथ ही लोगों से अपील की कि फोटो में लोगों को पहचान कर पुलिस के हवाले कर दिया जाए, ताकि ऐसे उपद्रवियों पर कार्रवाई कर टांडा में हमेशा के लिए अमन चैन कायम किया जा सके। इस दौरान टांडा सीओ ने टांडा की गली और चौराहों पर बाकायदा माइक से अनाउंसमेंट भी किया और लोगों से कहा कि फोटो में शामिल लोगों की सूचना देने की अपील की। पुलिस ने लोगों से हिंसा में शामिल उपद्रवियों की खबर देने के लिए कहा ताकि इन पर कड़ी कार्रवाई की जा सके। इतना ही नहीं, लोगों ने ये भी कहा कि उन्हें किसी को डरने की जरूरत नहीं है, जो भी आरोपी हैं उस पर कार्रवाई की जाएगी, किसी भी निर्दोष व्यक्ति को परेशान नहीं किया जाएगा। लोग पुलिस का साथ दें ताकि अमन और चैन कायम रहे। एसपी ने बताया कि बवाल में शामिल लोगों की पहचान के लिए पोस्टर जारी किए गए हैं। आम जनता उपद्रवियों से परेशान है, इसलिए उन्होंने पुलिस से कहा था कि इनकी फोटो उपलब्ध कराई जाए। सभी को फोटो देना संभव नहीं है, इसलिए इन फोटो को सड़क और सार्वजनिक जगहों पर चस्पा कर लगा दिया गया था। मतलब अपराधियों के पोस्टर लगा दिए गए थे। और अब जो पुलिस प्रशासन इरफान पठान के लिए ये दावे कर रहा है कि साहब इरफान पठान ने लोगों को उकसाया, अब पुलिस की इस स्टेटमेंट पर नजर डाली जाए जो अब कहा जा रहा है या 10 जून के बाद जो हिंसा हुई और तमाम पेपर कटिंग में यही पुलिस बोलती हुई नजर आई कि साहब बुलाया गया था इरफान पठान को लोगों को समझाने के लिए। तथ्य लोगों के सामने हैं और उत्तर प्रदेश की कथनी और करनी में कितना जमीन आसमान का फर्क है वो समय समय पर लोगों के सामने आता रहता है।